हू也可以 मीडिया और बड़ी ख़बर कश्मीर से है और यह kole खुशघंवरी की बात है जो कश्मीर से आ रही है क्योंकि ए जो आतंक वादी है न यह कश्मीर के अंदर न आतंक फैलाने का कोशिश करते हैं और कश्मीर के अंदर जो हमारे मासूम कश्मीरी हैं उनके उपर अटैक करते हैं हमारे सेक्यूरिटी फोर्सिस पर अटैक करते हैं ये जलालती जिहादी कायर आतंकवादी हैं जिनको लेकर आए सुभा की बड़ी खुश खबरी की बात है और मैं चाहूंगा कि आप भी मेरे साथ मेरे इंडियन आर्मी और जमू कश्मीर पूलीस के जवानों को मुबारक बात दें उनको जैहिंद कहें हमारी सेक्यूरिटी फोर्सिस ने तीन जिहादी जलालती कायर आतंकवादी मार गिनाए हैं ये तीनों आतंकवादी वो आतंकवादी थे जो कल के नोगाम हमले के जिनमें से एक आतंकवादी ने बुर्का पहना हुआ था उसने जाकर दर्वाजे को जो है वहाँ पर खटकाया और उसके बाद दो आतंकवादी आते हैं वो अंधा दुन्द फाइरिंग शुरू कर देते हैं वहाँ जो संत्री था और संत्री के ओपर रमीज राजा और वो वहाँ पर ही बड़े गंभी रूप से घायल होते हैं और वो शहीद हो जाते हैं और चोथे आतंकवादी ने उनकी संत्री की बंदूक वहाँ से चोरी करके वहाँ से भाग गया चोर तो है ही यह आतंकवादी कायर भी हैं पाकिस्तानी जलालती जहादी आतंकवादी हैं चा बरी की बात है और मैं मुबारक बात दूँगा अपनी इंडियन आर्मी को हमारे जमू कश्मीर पुलीस को जिन्हों ने इन कायर आतंकवादियों को मार गिरा है क्योंकि जो बाकी कायर आतंकवादियों के साथ मैं आप लोगों के साथ जुड़ा हूँ और तीन आतंकवादियों को मार गिराया है हमारी सेना ने हमारी सेना ने एक बड़ी कामियाबी उनको हाथ लगिया मेरे साथ मेरे सभी सेना के जवादियों के लिए आप लिखें जैहिंद इंडियन आर्मी जैहिंद जमू कश्मीर पुलीस जैहिंद पुलवामा का एक एक स्पियो जिन्हों ने इस एनकाउंटर के अंदर शमूलिय की और इन जिहादी आतंकवादियों को मार गिराया है जब आप लिखें कमेंट सेक्शन में जैहिंद इंडियन आर्मी उसके साथ आप तिरंगा झंडा भी लगाएं क्योंकि तिरंगा झंडा आपको आपके जब ने जाएंगे तो आप उसके अंदर आपशन में जाकर पु को मुबार्खवाद दे हमारी इंडियन आर्मी ने मार गिर आ है तेन आतंक वादी यह पुल वामा में अच जो हमला एंचाउंटर शुरू हुआ था उसके अंदर यह तीन आतंक वादी मारे यह तीनओ आतंक वादी के जवानों को मुबारख बाद देता हूँ और सल्यूट करता हूँ उनको और खास करके नमन करता हूँ उस शहीद हमारे जमो कश्मीर पूलीस के जवान को उस जाबास जवान को जेओ कल शहीद होगे रमेज राजा नाम के हमारे जवान कॉंस्टेबल उनको मैं नमन करता हू और उनके परिवार को मैं आज ये खुश खबरी दे रहा हूं कि जिनों ने आपके घर के सदस्यों को गोली मारी उनको आज उनी के साथी जवानों ने शूर वीरों ने मौत के घाट उतार दिया तीन आतंकवादी मारे जा चुके हैं ये पुलवामा इलाके से खबर आ रही है और मैं पुलवामा इलाके के लोकल लोगों से भी अपील करूँगा एंकाउंटर साइट के आगे पीछे ना फटके वहाँ पर ना जाएं वहाँ पर हमारी इंडियन आर्मी कश्मीर से गंदगी को साफ कर रही है जो गंदगी है ना ये कीडे मकोडे आतंकवादी इनकी सफाई चल रही है ये नाली के कीडे है आतंकवादी इनकी सफाई चल रही है इसलिए उस एंकाउंटर साइटे बिल्कुल ना जाए वहाँ पर इनकी जब तक सफाई नहीं होती पूरी तरह इन गट इंडियन आर्मी के साथ तिरंगा जंडा लगा रहे हैं बड़ी खुशी होती है जब हम तिरंगा जंडा देखते हैं मैं सभी का धन्यवाद करूँगा सब लोग सब लोग तिरंगे जंडे के साथ जैहिंद लिखें जैहिंद लिखें इंडियन आर्मी को और हमारे शूर वीर है ना यह आतंकवादी इनकी सफाई चल रही है सफाई चल रही है सवच्छ भारत अभ्यान और इस सवच्छता भारत अभ्यान के अंदर यह जितने भी गटर के यह गंदे कीडे आतंकवादी हैं इन सब की सफाई हो रही है और इन कीडों को एक एक करके जहरनुम में भेजा जा रहा है और जब तक ये गटर के कीडों से हमारा कश्मीर साफ नहीं हो जाता तब तक हमारी इंडियन आर्मी सांस नहीं लेगी और इन आतंकियों को इनकी सही ओकाद दिखा के रहेगी देखते रहे जेके मीडिया एक बार फिट से सल्यूट करूँगा इंडियन आर्मी जम राम राम